हैं। आइए नतीजों की बात निकली है तो इंटरग्लोब एविएशन इसके भी आने वाले नतीजे एक बार हाँ कल आएँगे।
कल कल आएँगे।
और हमने देखा है रिसेंटली कच्चे तेल के दाम तेजी से गिरे हैं। ऑफकोर्स airlines पर ऑक्यूपेंसी तो बढ़िया चली रही है। कैसे रहेंगे नतीजे? कुशल से जानते हैं। कुशल बताइए।
देखिए, बिल्कुल तिमाही आधार पर नंबर्स काफ़ी बेहतर साइड पर ही रहने का अनुमान है, क्योंकि डेफिनेटली जिस तरह से ओपनिंग अप के बाद और जो समर सीजन था, वेडिंग सीजन था, उससे कंपनी के लिए ओवरऑल एयर ट्रैफिक में तो काफ़ी शानदार इंप्रूवमेंट देखने को मिले, जिस वजह से टॉप लाइन में काफ़ी बड़ा सपोर्ट मिल सकता है। लगभग सैंतीस परसेंट की ग्रोथ हम अनुमान लगाकर चल रहे हैं। दस हजार नौ सौ छप्पन करोड़ कंपनी अपना रेवेन्यू दर्ज कर सकती है। इनफैक्ट कंपनी की जो एबिटडा है, यहाँ पर भी अगर हम देखें तो करीबन 2.1 परसेंट मार्जिन थे पिछले तिमाही में और इस बारी साढ़े चार परसेंट के मार्जिन कंपनी क्लॉक इन कर सकती है, यानी कि मार्जिन ऑलमोस्ट डबल होती हुई दिख सकती है। जहां तक कंपनी के घाटे की बात है, सोलह सौ बरासी करोड़ का घाटा था पिछले तिमाही में और इस बारी हम घाटा एक्सपेक्ट कर रहे हैं 1200 करोड़ रुपए का, तो यानी कि लगभग चार सौ साढ़े चार सौ करोड़ रुपए घाटा कंपनी का कम होता हुआ दिख सकता है। पैसेंजर लोड फैक्टर्स डेफिनेटली 82 परसेंट पर आ, हमारी आने की उम्मीद है। पिछले तिमाही में यही आंकड़ा साढ़े छिहत्तर परसेंट का था, तो यहाँ पर एक इंक्रीज है। बट आउटलुक ये देखना होगा कि इंटरनेशनल ट्रैवल को लेकर किस तरह का आगे जो है इनकी बुकिंग्स आती हुई नजर आती है।
ये बताएँगे आउटलुक आगे का।
<laughs> इंटरनेशनल ट्रैवल पर तो सर अब बताना चाहिए लार्जली, क्योंकि आई थिंक काफ़ी ग्रोथ हो रही है वहाँ पर और बाहर भी जा रहे हैं।
हम्म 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 तो वहीं से आएगा मतलब ग्रोथ बढ़िया। लोकल तो जो ट्रैवल कर रहे हैं कर ही रहे हैं, तो इंडिगो के results आएँगे कल, उम्मीद तो अच्छे नतीजों की।
हम्म।